हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का LAKSHYA CIVIL SERVICES GOPALGANJ के इस यूट्यूब चैनल पे। मैं SHASHI, director LAKSHYA CIVIL SERVICES, स्वागत करता हूं अपने इस संस्थान के यूट्यूब चैनल पे। आज के इस लेक्चर का मुख्य उद्देश्य है कि 10+2 के बाद से BPSC की तैयारी कैसे करें। मान लीजिए कि आप 2020 या 2021 में 10+2 पास किए हुए हैं और वहां से आप सिविल सर्विस के फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं और ख़ासतौर पे BPSC बिहार लोक सेवा आयोग की आप तैयारी करना चाहते हैं, तो फिर इसके लिए आप कहाँ से शुरुआत करेंगे। आपका ग्रेजुएशन में अगर आपने एडमिशन अभी तक नहीं लिया और एडमिशन लेने की अगर प्लानिंग कर रहे हैं तो आपके ग्रेजुएशन में कौन सा सब्जेक्ट्स होगा और ग्रेजुएशन के साथ साथ आप पूरी तरह से किस प्रकार से मतलब BPSC के सिलेबस को भी थोड़ा सा तालमेल बैठाते हुए आप अपने ग्रेजुएशन के सिलेबस और फिर BPSC के एग्जामिनेशंस को ध्यान में रखकर भी अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे, इन तमाम इशू पे हम बातचीत करेंगे। साथ ही साथ इसके माध्यम से आपको ये भी पता चलेगा कि पूरे BPSC के अंतर्गत प्री, मेंस और इंटरव्यू क्या होता है, प्री कितने मार्क्स का होता है, फिर, अ, मेंस कितने नंबर का होता है, कितने पेपर उसमें आते हैं और कौन से पेपर क्वालिफाइंग है और कौन से पेपर से एग्जामिनेशन में मार्क्स जुड़ते हैं, मतलब मार्क्स फाइनल लिस्ट में जुड़ते हैं, इंटरव्यू कितने नंबर का होता है, इन तमाम मुद्दों पे हम बातचीत करेंगे। अ, खास तौर पे मुझे ऐसा अनुभव हुआ है और काफ़ी लोग जो मैं हमारे से मतलब मुझसे आते हैं अपने सजेशन लेने सिविल सर्विस की तैयारी करने वाले, ताज्जुब की बात है कि अनेक संस्थाओं में पढ़ने वाले ये मतलब बच्चे जो डेढ़ दो साल से कहीं ना कहीं प्रिपरेशन कर रहे थे, करते हैं, और जब मेरे पास आते हैं LAKSHYA CIVIL SERVICES में इंक्वायरी के लिए तो मैं, अ, वो बोलते हैं कि हमको BPSC की तैयारी करना है या सिविल सर्विस की तैयारी करना है। मैं सबसे उनसे पहले बेसिक सवाल यही पूछता हूँ कि क्या आपको पहले BPSC का सिलेबस पता है, प्री में कितने नंबर का होते हैं, मेंस कितने नंबर का होता है, क्या पेपर क्वालिफाइंग है, ऑप्शनल क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको पता है। अधिकतर केस में ऐसा देखने को मिलता है कि मतलब rare of the rare case ही ऐसा निकल पाता है जिनको पता होता है कि मेंस इतने नंबर का होता है, इतने पेपर होता है, फिर प्रीलिम्स इतने नंबर का होता है, फिर इंटरव्यू इतने नंबर का होता है। अधिकांश केस में लोगों को पता ही नहीं है। अब ये कितना दुविधा वाली बात है कि जिस एग्जामिनेशंस की आप तैयारी करने जा रहे हैं और इतने बड़े एग्जामिनेशन में आप भागीदारी निभाने जा रहे हैं, उस एग्जामिनेशंस का भी सिलेबस तक भी आपको नहीं पता है और आप ख्वाब देख रहे हैं अधिकारी बनकर राज्य की सेवा और देश की सेवा करने का, ये अपने आप में थोड़ा सा सोचने वाली बात है। इसलिए इस लेक्चर के माध्यम से हम आपको स्पेशली ये सभी सिलेबस और पेपर वगैरह के बारे में एक पूरा डिटेल्स आपको बताऊंगा। और ख़ास तौर पे जो 10+2 के पास करने वाले बच्चे हैं जिनको अभी लगता है कि सिविल सर्विस या BPSC की तैयारी करना है, वो अपना ये 2-3 साल के अंतर्गत जो ग्रेजुएशन के समय उनको मिला हुआ है, इसमें वो किस रणनीति के साथ अपने ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट और BPSC के सिलेबस को साथ में रखकर आगे बढ़ेंगे और किस प्रकार से अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे और फाउंडेशन पढ़ने के साथ साथ किस तरह से चीज़ों को मैनेज करेंगे, आपका टाइम मैनेजमेंट क्या होगा, कितने घंटे आपको पढ़ने होंगे रेगुलर, इन तमाम बिंदु पे हम बातचीत करेंगे। ठीक है, आइए फिर लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं।
LAKSHYA CIVIL SERVICES के बारे में इंट्रोडक्शन कुछ बेसिक बातें हैं। किसी भी नए बैच की जानकारी के लिए आप चाहें तो इस पर कंटेक्ट कर सकते हैं और भी किसी चीज़ के लिए कंटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज करके कोई भी बात आप जानना चाहें पूछ सकते हैं। कोई भी न्यू वैकेंसी के जो भी जानकारी है उसको अपडेट जानने के लिए LAKSHYA CIVIL SERVICES का जो टेलीग्राम चैनल है इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, सारी अपडेट यहाँ से मिलते रहती हैं। ठीक है, आइए बढ़ते हैं हम अपने लेक्चर की तरफ। वन सेकेंड। ठीक है, तो मान लीजिए कि हम लेक्चर की शुरुआत सबसे पहले करना चाहेंगे BPSC की तैयारी कैसे करें। तो BPSC यानी बिहार लोक सेवा आयोग, BPSC की तैयारी को लेकर, मतलब हम BPSC की तैयारी कैसे करें वो भी टेन प्लस टू के बाद, इस पे हम बातचीत करेंगे। अब देखो, संघ लोक सेवा आयोग आपको पता है कि यूपीएससी जो आईएएस और जहां से आईपीएस सेलेक्ट होते हैं, देश के सबसे रुबेदार ये नौकरशाही माने जाते हैं, इनका एग्जाम तो आपको पता है कि संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी कंडक्ट करता है। इसके बारे में एक वीडियो में मैंने पूरा जानकारी दे रखा है, मेरे यूट्यूब चैनल पे ये उपलब्ध है, आप चाहें तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। हम इस लेक्चर के माध्यम से फोकस रहेंगे आपको BPSC के ऊपर, ठीक है, और इसी के सारी चीज़ों पे हम डिस्कस करेंगे। बाकी अलग-अलग स्टेट पीएससी और यूपीएससी के बारे में कोई और भी आपको जानकारी लेनी हो तो फिर व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, आप कॉल करके या मैसेज करके आप उससे संबंधित जानकारी हासिल कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए बात करते हैं BPSC. अब देखो, संघ लोक सेवा आयोग या फिर किसी भी स्टेट पीसीएस BPSC की अगर बात करें तो ये एक प्रकार की ये मैराथन दौड़ टाइप की ये सब एग्जामिनेशन है। आपको पता है कि दो प्रकार के एग्जामिनेशन आपको देखने को सामान्यतः मिलता है। एक सामान्य प्रकार के एग्जामिनेशन होते हैं जिनको हम वन डे एग्जाम के नाम से जानते हैं। वन डे एग्जाम जिसमें चार ऑप्शन के साथ आपको क्वेश्चंस पूछा जाएगा, फिर उसको आपको आंसर। एक टेस्ट प्रकार का एग्जाम होता है जो सामान्यतः संघ लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होता है। अब ये जो वन डे एग्जामिनेशंस है, ऐसा माना जाता है कि एक लिमिटेड टाइम देते हैं और चीज़ों को लूसेंट वगैरह कुछ प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस वगैरह करते हैं तो ये मतलब आप कंप्लीट कर लेंगे। जैसे बिहार एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, बैंकिंग वगैरह सारे इसमें आ जाएंगे। एक कमीशन के द्वारा एग्जामिनेशन लेता है जो आपको मतलब कमीशन जो एग्जामिनेशन लेता है इसमें आपको प्री मेंस एंड इंटरव्यू तीनों फेजेस से गुजरने होते हैं और फिर तीनों फेज को पास करने के बाद आप अधिकारी के रूप में सिलेक्ट होते हैं। अधिकारी मतलब इन द सेंस कि आप किसी भी डिपार्टमेंट या विभाग में रहेंगे। अगर यू BPSC के द्वारा आप सिलेक्टेड हैं तो फिर आप आईएएस और आईपीएस के सामान्यतः नीचे काम करते हैं, हालांकि प्रमोशन होता है, अभी वहां तक पहुंचते हैं। ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं। BPSC से सिलेक्ट होने के पश्चात आपको पता है कि एसडीएम सबसे इसका सर्वोच्च पद है। इसी में आपको डीवाईएसपी का भी पद मिलता है। पुलिस के क्षेत्र में बात करें तो डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, इसमें बीडीओ सीओ जितने सारे पद होते हैं ब्लॉक लेवल पे, अधिकांश पद आपका राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा ही फुलफिल किए जाते हैं। ठीक है, अब इसकी अगर तैयारी की बात करें, किसी भी कमीशन और किसी भी यूपीएससी के साथ साथ BPSC की तैयारी की बात करें, तो इस मैराथन दौर के लिए सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा, चीज़ों को थोड़ा सा सोच समझकर कि आप क्यों मतलब BPSC की तैयारी करना चाहते हैं। आप में ऐसा कुछ खास क्या है या आप में कुछ ऐसा विशेष क्या है जिससे आपको लगता है कि आप सिविल सर्विस की तैयारी के फील्ड में आना चाहते हैं और इसमें अपना कैरियर बनाना चाहते हैं? क्योंकि बहुत सारे एग्जामिनेशन है, आप ऐसे से क्यों नहीं देना चाहते हैं और भी दूसरे एग्जाम में क्यों नहीं पार्टिसिपेट करना चाहते हैं? ऐसा क्या मतलब आपका एम है कि आप संघ लोक सेवा आयोग या फिर BPSC के एग्जाम को टारगेट करने की प्लानिंग कर रहे हैं? तो सबसे पहले ये आपको शांत मन से बैठकर चिंतन करके सोचना है कि BPSC की तैयारी ही क्यों करना है। क्योंकि देखो बच्चों, इसमें दिक्कत यह है कि ये एक मैराथन दौर के भांति ये सब एग्जामिनेशन होते हैं, एक लंबे टाइम पीरियड की डिमांड करते हैं। कम से कम जो इसका होल सिलेबस है उसको तो डेढ़ दो साल आपको पूरे सिलेबस को बढ़िया से स्टेप बाय स्टेप करने में लग जाएगा। उसके साथ साथ एग्जामिनेशन का प्रोसेस भी लगभग एक डेढ़ साल तक लग जाता है, प्री मेंस इंटरव्यू। तो एक लंबी प्रक्रिया है। इस लंबी प्रक्रिया में आपका मोटिवेशन फैक्टर सर्वोच्च लेवल पे नहीं होगा। आप खुद अपने आप में ऐसा फील नहीं करेंगे कि आपको किस लिए तैयारी करना है और किसी के बहकावे पे आकर कोई आपको थोड़ी देर के लिए मतलब उकसा दिया तो आप तैयारी करना प्रारंभ कर दिए या कोई कमेंट्स मार दिया तो कर दिए, इससे काम नहीं चलेगा। आपको एक प्रॉपर प्लान तय करना पड़ेगा, प्रॉपर आपको सोचना पड़ेगा कि आखिर मतलब क्यों मुझे कमीशन का एग्जाम देना है। क्या आप पब्लिक सर्विस या पब्लिक सेवा से जुड़ना चाहते हैं, लोगों की भलाई करना चाहते हैं, क्या मतलब ऐसा कोई तो चीज़ होगा जिससे आप सिविल सर्विस के फील्ड में आना चाहते हैं। रुतबा, पैसा, धन, क्या मतलब आप चाहते हैं, ठीक है। तो इसको पहले थोड़ा सा एक बार सोच कर और थोड़ा सा चीज़ों को दिमाग में रख लेना है। एक बात इसमें दिमाग में रखिएगा कि अगर आप पैसे के लिए इस फील्ड में आना चाहते हो कि पैसा बहुत होगा और सैलरी होगा और ये तमाम चीज़, तो कृपया करके इस पर थोड़ा सा सोचिएगा। लेकिन ऐसा ये फैक्टर नहीं है जो आपको लंबे समय तक इस फील्ड में टिका कर रखेगा, क्योंकि फिर दूसरा कोई आएगा बोलेगा भाई प्राइवेट सेक्टर में इतना BPSC तो कुछ नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में इतना पैसा आप छोड़कर चले जाएंगे इसको, इसलिए तो मैटर नहीं करता है। दूसरा अगर बात करें पावर, रुतबा, हाँ ये तो मैटर करता है भाई। आप जहां पे रहेंगे एक टॉप क्लास का अधिकारी रहेंगे और थोड़ा सा मतलब आपका मतलब अलग ही एक रुतबा होगा, कुछ लोग आपके अंडर में काम करेंगे और ये तमाम चीज़ें होंगी। तो सबसे पहले अपने अंदर खूबियों को पहचानें, आप में क्या ऐसी विशेषता है कि आपको लगता है आपको सिविल सर्विस की तैयारी करना चाहते हैं। खूब सोच विचार कर आज जो बातें समझा रहे हैं कि इतने घंटे चाहिए और इतने चीज़ें इसके प्रक्रिया के माध्यम से करना है, इन चीज़ों को भी ध्यान ध्यान में रखकर आप पहले ये डिसाइड कर लें कि आपको इस चीज़ की तैयारी करना है और फिर इस तैयारी में जुटे। ऐसे भौकालबाजी और दिखावेबाजी नहीं करना है कि हमको सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं और BPSC के एग्जाम दे रहे हैं और पता चला कि आपको सिलेबस ही नहीं पता है।
ठीक है, तो ऐसे दिखावे वाला काम नहीं करना है, अपने अंदर ईमानदारी बरतनी है और अपने अंदर के ईमानदारी से अपने बात को सोचना है कि अच्छा ठीक है, माँ बाप के पैसा हम इन्वेस्ट कर रहे हैं और चीज़ों को कर रहे हैं, तो दो तीन साल के बाद जब अधिकारी बनने के प्रोसीजर में जब अभी से हम लग रहे हैं तो किस प्रकार से चीज़ों को करना है, किस प्रकार से तैयारी को अपने स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ाना है, सब्जेक्ट को बारी बारी किस से किस प्रकार से आगे बढ़ाना है, इन तमाम चीज़ों पर आपको पहले सोच विचार कर लेना पड़ेगा। एक पूरा सोच विचार करने के पश्चात फिर आप आगे अपना रणनीति बना सकते हैं कि ठीक है, आप जब कंफर्म हो गए कि अब हमको तैयारी करना है, फिर दुनिया की कोई ताकत नहीं है और कुछ भी मतलब आपको रोक नहीं सकती है वहां से आगे बढ़ने से। अब मान लीजिए कि सपोज करिए कि आपने डिसाइड कर लिया कि आपको BPSC का एग्जाम देना है, बिहार लोक सेवा आयोग के पेपर की तैयारी करना है। अब यहाँ पे कोई मैटर नहीं करता कि कोई 20 साल से तैयारी कर रहा है, कोई 15 साल से तैयारी कर रहा है, आप अभी इसी फील्ड में नए हैं, कैसे पास करेंगे, कोई मतलब इसमें चीज़ें मैटर ही नहीं करती। इसमें फर्स्ट अटेम्प्ट वाले भी पास हो जाते हैं, इसमें 10 अटेम्प्ट देने वाले भी फेल हो जाते हैं। सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की यही खासियत है। आप देखें ना, टीना डाबी फर्स्ट अटेम्प्ट में ही वो टॉप कर गई। बहुत सारे लोग होंगे जो पांच बार छह बार इंटरव्यू दिए हैं, बहुत बार मेंस दिए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो अगले बार पास ही हो जाएंगे। इसलिए आपको ऐसा नहीं सोचना है कि हम तैयारी कर रहे हैं, हमारे पहले भैया ये कर रहे थे, वो कर रहे थे और वो ये फला ढिमका, ये सोचना ही नहीं है। आपका वे अलग है, आप सिलेबस को अपने तरीके से करेंगे, पेपर की तैयारी अपने तरीके से स्टार्ट करने जा रहे हैं आप। एग्जामिनेशन का जो डिमांड है उसको आपको फुलफिल करना है, फिर कोई रोक ही नहीं सकता आपको पास करने से और अधिकारी बनने से। ठीक है, तो इस तरह से चीजों को सोचना है, किसी के कमेंट से और किसी के चीजों से आपको परेशान नहीं होना है। एक बार जब डिसाइड, चाणक्य ने भी बोला था कि किसी भी काम, काम को करने से पहले आपको जो भी सोचना है सोच लीजिए, काम अच्छा है बुरा है, कितना इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, इसका क्या प्रक्रिया होगा, जो भी सोचना है सोच लीजिए। लेकिन एक बार अगर आपने सोच लिया कि अब ये करना है तो फिर उसमें से पीछे जाने का, पीछे हटकर दूसरा कुछ सोचने का कोई ऐसा प्लान नहीं होना चाहिए आपके पास। सपोज करिए कि मान लीजिए आपने, वन सेकेंड, सोच ली, मान लीजिए कि सोच लिया कि आपने हमको BPSC की तैयारी करना है। अब बीच बीच में बहुत सारे पेपर भी आते रहते हैं, कभी बिहार पुलिस का आएगा, कभी बिहार दरोगा का आएगा, कभी बिहार एसएससी का आ जाएगा, जीडी का पेपर आ जाएगा। हमने क्या बोला, दोनों एग्जामिनेशंस का प्रक्रिया अलग है। वो सब वन डे एग्जामिनेशन है, उनका डिमांड कुछ और है, BPSC कमीशन का पेपर है, इसका डिमांड कुछ और है। हो सकता है कि आपका दोस्त, आपका साथी बिहार पुलिस दरोगा और ये तमाम चीज़ों में शामिल हो जाए, लेकिन आपने जो एम देखा है कि आपको अधिकारी बनकर फिर अपने कैरियर को आगे बढ़ाना है, तो इन चीज़ों से परेशान नहीं हो रहा है कि कौन फॉर्म आ रहा है और क्या हो रहा है, क्या चीज़ें। आपके आसपास बहुत सारे लोग फॉर्म फिलअप करेंगे और तमाम चीज़ें। एक बार अपने प्लान को आपने डिसाइड कर लिया तो कम से कम फर्स्ट एंड सेकंड अटेम्प्ट आप पूरी शिद्दत के साथ इसी को मतलब दें।
आपका इकोनॉमिक बैकग्राउंड मान लीजिए कि थोड़ा सा लो है, आपको थोड़ा सा इकोनॉमिक कैरियर चाहिए, तो आप ऐसा करें कि पहले उसी छोटे लेवल के एग्जामिनेशंस का तैयारी कर ले, उसके बाद से फिर आपको लगे कि हाँ अब थोड़ा सा ठीक ठाक कंडीशन में पहुंच गए, तब इसका तैयारी करें। क्योंकि आप भारत के सेकंड टफेस्ट एग्जाम की नेशंस के बारे में तैयारी करने जा रहे हैं। मान लीजिए कि यूपीएससी सबसे टॉप लेवल का एग्जाम माना जाता है, उसके नीचे स्टेट पीएससी होता है। अब यहाँ पे सोचेंगे कि कुछ देर BPSC की तैयारी करें और कुछ देर बिहार पुलिस का तैयारी करें, दोनों में कॉम्बिनेशन ही नहीं बैठ पाएगा। आपको चीज़ें पहले क्लियर एंड कट होना चाहिए कि आपको किस चीज़ का प्रिपरेशन करना है। BPSC का फील्ड अलग है, दरोगा का फील्ड अलग है, बिहार पुलिस, ये सब का एक अलग फील्ड है, ठीक है। तो सबसे पहले ये डिसाइड करने के बाद कि आप ये पहले सोचिए कि हम एक दो अटेम्प्ट पूरी शिद्दत के साथ ईमानदारी से पढ़ेंगे और डेढ़ दो साल के प्रिपरेशन के बाद से ये मतलब ये फर्स्ट और सेकंड अटेम्प्ट देंगे। उसके बाद से अगर मे भी अगर दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से नहीं होता है, इकोनॉमिक कैरियर के लिए कुछ और प्लान चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं, आप वहां से उन चीज़ों को कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक बार आपको मुकम्मल तैयारी करना पड़ेगा। शुरुआत में आपको 10 घंटा 12 घंटा पढ़ के एक बार पूरा नोट्स वगैरह बना के एक बार तो प्रक्रिया स्टार्ट करना पड़ेगा। <coughs> उसके बाद जब एक बार नोट्स बन जाएगा तो इतना मेहनत आपको करने की जरूरत नहीं है, आपको 6-7 घंटा या 6-8 घंटा भी पढ़ के आप चीज़ों को हैंडल कर लेंगे। तो तैयारी करने के क्रम में एक बार जो नोट्स बनाए उस नोट्स को मतलब काफ़ी बेहतरीन तरीके से आपका जो नोट्स बनेगा, आगे हम बताएंगे कैसे वो प्रक्रिया होगी, तो फिर यहाँ से फिर आप चीज़ें मतलब आपके लिए ईजी हो जाएंगी, ठीक है। परेशान नहीं होना है कि आपका साथी, आपके दोस्त, आपके मतलब बिहार पुलिस बन गए, वर्दी चमका रहे, अरे भाई टेंशन ना लो, आप भी बनेंगे, आप अधिकारी बनकर जाएंगे। उन वैसे वैसे कांस्टेबल कितने आपके सलामी ठोकेंगे और रास्ते में खड़े रहेंगे आपके स्वागत के लिए। आप परेशान क्यों हो रहे हो? बस समय दो अपने आप को और डेढ़ दो साल समय लगाइए अपने आप में। उसके बाद से इस पेपर को दीजिए, उसके बाद से देखिए आगे आप क्या प्रक्रिया होता है। बशर्ते कि एक मेहनत का लेवल होना चाहिए और कम से कम आपको अच्छा खासा एक टाइम भी देना पड़ेगा। और ग्रेजुएशन के साथ साथ में आपको करना चाहते हैं तो कैसे होगा भाई, आगे अब धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप चीज़ों पे हम पहुंच रहे हैं। अगर आपने डिसाइड कर लिया कि टेन प्लस टू के बाद से हमको सिविल सर्विस के फील्ड में BPSC के एग्जाम देना है, तो फिर आगे अब अब क्या करेंगे, क्या क्या मटेरियल जुटाएंगे आप, उस पर हम बात करें। अब देखो, मान लीजिए कि आपका एक तो ग्रेजुएशन चल रहा है, ग्रेजुएशन चल रहा है और दूसरा BPSC का पेपर की तैयारी करना है। अब देखो, आपने एडमिशन ले लिया है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, चाहे मैथ आर्ट्स से लिए, सॉरी कॉमर्स से लिए हो, चाहे साइंस से। लेकिन अभी मान लीजिए कि ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन अभी करने की, अभी एडमिशन लेने की प्लानिंग में है, तो देखो BPSC या किसी भी संघ लोक सेवा आयोग की आप पूरे सिलेबस को उठाकर देखेंगे तो यहाँ पे मुख्यतः चार सबसे मेन पिलर माने जाते हैं इन सभी एग्जामिनेशन का। एक होता है हिस्ट्री, फिर होता है जियोग्राफी, फिर होता है पॉलिटिकल साइंस या जिसको आप कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं, और एक होता है इकोनॉमिक्स। सिविल सर्विस यूपीएससी के एग्जाम में भी लगभग 60 से पैंसठ परसेंट क्वेश्चन इसी चार सेगमेंट्स आते हैं। प्रीवियस ईयर का कोई भी क्वेश्चन पेपर आप उठाकर देख लें।
BPSC की भी बात करें तो BPSC का लगभग 60 से पैंसठ परसेंट क्वेश्चन इसी चार सब्जेक्ट से आपको देखने को मिलेंगे। आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठा कर इसको आप वो देख सकते हैं, बहुत सारे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, आप उसको देख सकते हैं। तो इन चार सब्जेक्ट्स की बहुत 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 आवश्यकता है आपके एग्जामिनेशन में। आप चाहे BPSC दो या फिर BPSC के साथ साथ आप अगर दे रहे हैं कि आप यूपीपीसीएस और अलग भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये चारों सब्जेक्ट्स तो आपको मतलब पूरा मतलब याद मतलब पढ़ जाना पड़ेगा। अब इसी में से मान लीजिए कि अब यहाँ पे ग्रेजुएशन आप साइंस से अगर कर रहे हैं तो फिर आपको तो दूसरा सब्जेक्ट मिल जाएगा। तो जहाँ तक बच्चों को मेरा सजेशन रहता है कि अगर आपने डिसाइड कर लिया कि BPSC या सिविल सर्विस का तैयारी करना है तो फिर आप आर्ट्स से एडमिशन ले लीजिए, आर्ट्स से। और आर्ट्स से एडमिशन लेने के बाद इसी में से किसी सब्जेक्ट को आप रख लीजिए, जैसे जेपीयू यूनिवर्सिटी से आपको करना है तो हिस्ट्री करना है तो हिस्ट्री आप, आप रख लीजिए अपना विषय, हिस्ट्री से आप कर लीजिए आर्ट्स। उसके बाद से सब्सिडी में पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी रख लीजिए, उसके बाद से जो पेपर होता है उसका अटेम्प्ट करिए। ये तीन सब्जेक्ट आपका यहीं पे कवर हो जाएगा। तो ये जो आप पढ़ेंगे ये तीन चीज़ें, ये तीन चीज़ें आप BPSC के लेवल पे भी कर रहे हैं और साथ ही साथ आर्ट्स का आपका पेपर भी तैयार हो रहा है। जब भी ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर या लास्ट ईयर का पेपर देंगे आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगा और चीज़ों को काफ़ी आसानी तरीके से आप हैंडल कर ले जाएंगे और आपका ग्रेजुएशन भी हो जाएगा और BPSC का तैयारी का भी आपका एक पूरा फाउंडेशन बनकर क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। अगर मान लीजिए कि आपने एडमिशन साइंस ले लिया है या साइंस से अगर लेते हैं सपोज करिए, तो फिर आपको साइंस मान लीजिए कि फिजिक्स आप ऑनर्स ले लिए या फिर मैथमेटिक्स ऑनर्स ले लिए, तो ठीक है, आपका मैथ बहुत मजबूत है तो इसको आगे चलकर ऑप्शनल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर किसी के कहने पे आप मैथ और फिजिक्स ले रहे हैं तो ये तो मतलब काफ़ी मतलब दिक्कत है आपको फिर पास करने में और चीज़ों का आगे हैंडल करने में भी थोड़ा सा दिक्कत परेशानी हो सकती है। तो सबसे पहले ग्रेजुएशन को ही थोड़ा सा क्लियर कर लें और ये ले लें, और पहले से अगर ले लिए तो उसमें कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अब जो बीत गए उसको ख़त्म करिए और अपने ग्रेजुएशन का अब जो मान लीजिए कि साइंस ले लें तो साइंस पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं। एग्जाम के समय एक दो महीना इसको पढ़ के एग्जामिनेशन दीजिए और बैकअप से इसका भी तैयारी करते रहना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले तो ग्रेजुएशन के साथ किस प्रकार से आगे बढ़ना है ये हमने बता दिया। अब अगर पूरे BPSC की अगर बात करें, अगर पूरा BPSC की अगर बात करें, वन सेकेंड, और मान लीजिए कि जैसे BPSC है, BPSC अगर BPSC की अगर बात करें तो आपको पता है कि तीन फेज में टोटल एग्जाम होता है। तीन फेज में ये एग्जाम होता है। एक तो होता है सबसे पहले प्री, प्री होता है, उसके बाद से होता है आपका मेंस पेपर, मेंस पेपर, और लास्ट में आपका होता है इंटरव्यू, इंटरव्यू, ठीक है। अब देखो जो प्री पेपर होता है वो आपका डेढ़ सौ क्वेश्चंस होता है, डेढ़ सौ नंबर का। मेंस में आपका टोटल चार पेपर होता है, अभी इसके डिटेल्स हम बात करेंगे। फिर इंटरव्यू आपका 120 नंबर का होता है और 900 नंबर का ये आपका क्या होता है, मेंस होता है। आपका जो कट ऑफ बनता है वो मेंस और इंटरव्यू 900 प्लस 1020 पर ये आपका टोटल कट ऑफ बनता है, पूरे BPSC की अगर बात करें। अब अगर चीज़ों को थोड़ा सा और हम बारी बारी से चीज़ों को बताना चाहें तो सबसे पहले आप देखिए, आप सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्री का। जो प्रीलिम्स का एग्जाम होता है, जो एक स्क्रीनिंग टेस्ट है। Screening test in the sense कि आपके एग्जामिनेशन में लगभग चार से पाँच छः लाख लोग पार्टिसिपेट करेंगे, उसमें से मेंस के लिए सीट का दस गुने लोगों को छांट देना है और बाकी लोगों को बाहर कर देना है। इसी प्रकार से ये स्क्रीनिंग टेस्ट के भांति लिया जाता है। तो ये टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और इसमें टोटल आठ सेगमेंट आपको करने हैं। एक तो आपको सबसे टॉप पे आपको मिलेगा हिस्ट्री, यहाँ से आपको तीस से पैंतीस क्वेश्चन मिल जाएगा। उसके बाद से इसी में आ जाएगा geography, Indian geography, world geography, इसी के साथ साथ बिहार का ज्योग्राफी, इसमें एंशिएंट मेडुअल मॉडर्न हिस्ट्री और साथ साथ बिहार का हिस्ट्री। इसमें अगर बात करें तो पॉलिटी आएगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में आपको पढ़ना है, इसी में आपको इंडियन इकोनॉमी के बारे में पढ़ना है। उसके बाद से एक जनरल साइंस भी आता है, साइंस के बारे में पढ़ना है। उसके बाद से एक बिहार स्पेशल करके सेगमेंट आता है, उसको भी करना है। उसके बाद से करंट अफेयर्स का एक सेगमेंट आता है, इसको भी फुलफिल करना है। उसके बाद से एक सबसे लास्ट में होता है दस क्वेश्चन मैथ्स के भी आते हैं। तो ये टोटल आठ सेगमेंट आपको इस प्री के एग्जामिनेशन में पूछेगा, आठ सेगमेंट ये प्री के एग्जामिनेशन में पूछेगा। और मान लो कि आप तैयारी को प्रारंभ करना चाहते हो और तैयारी प्रारंभ करते समय अब इन चार सब्जेक्ट्स को बोले कि काफ़ी बेहतरीन तरीके से पहले कर लेना है। उसके बाद से BPSC में थोड़ा सा जनरल साइंस की भूमिका है, लेकिन इन चारों को पहले करना है क्योंकि आगे चलकर इनका मेंस में भी काम पड़ेगा। तो इन चारों सब्जेक्ट्स को करने के लिए आप स्टार्टिंग मान लो कि अभी शुरुआत करना चाहते हो, टेन प्लस टू पास की कुछ नहीं दिमाग लग रहा है, तो पहले चाल इनको छः से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक इन चारों सब्जेक्ट्स का आप एनसीईआरटी का व्यवस्था करिए। एनसीईआरटी का व्यवस्था, कोई किताब अभी जरूरत नहीं है आपको, हम बताए रहे हैं अभी आगे कौन कौन सा किताब लेना है। तो सबसे पहले एक एनसीईआरटी सिक्स क्लास से ट्वेल्थ तक history, geography, political science, economics, nine tenth का लिखिए। इकोनॉमिक्स इलेवेंथ का ट्वेल्थ का भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगा, नाइन टेंथ का केवल आता है इसमें इकोनॉमिक्स, तो नाइन टेंथ का ये ले लीजिए। न्यू एनसीईआरटी लीजिए, कुछ कुछ मामलों में ओल्ड एनसीईआरटी का काम है, लेकिन आप न्यू एनसीईआरटी ले लीजिए और ओरिजिनल वाला थोड़ा सा एनसीईआरटी आप किताब लीजिएगा। एनसीईआरटी का सिविल सर्विस के एग्जामिनेशन में आप बहुत सारे टॉपर्स का इंटरव्यू वगैरह देखते हैं, बहुत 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 बड़ी भूमिका है, क्योंकि एनसीईआरटी पूरे भारत लेवल पे चलती है, पूरे इंडिया लेवल पे, और इसको टॉप एजुकेटर्स के द्वारा या टॉप सेलेक्टेड कुछ टीम के द्वारा इस एनसीईआरटी किताब को तैयार किया गया है। आपको जानकर यह ताजुब होगा कि सिविल सर्विस के एग्जामिनेशन प्री मेंस और इंटरव्यू प्री मेंस में आने वाले लगभग तीस से पैंसठ पैंतीस परसेंट क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एनसीईआरटी से पूछ लिए जाते हैं।
ठीक है, वहाँ से डाटा उठाकर डायरेक्ट डिटो रख दिया जाता है। ठीक है, तो एनसीईआरटी सबसे पहले आपका बेसिक किताब होगा। और ऐसा नहीं है कि इसको एक दो बार पढ़ के फिर आप पड़ोसी को दे देना है कि भाई आप पढ़ो, नहीं, इसको जब तक आप सफल नहीं होंगे, आप अंतिम चयन आपका नहीं हो जाएगा, तब तक एनसीईआरटी आपके काम आते रहेगा। और एनसीईआरटी को समय समय पर निकाल कर आपको देखते रहना पड़ेगा। तो मान लीजिए कि सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक आप एनसीईआरटी की व्यवस्था कर लिए, उसके बाद से इन चार सब्जेक्ट्स में से एक साथ आप कर दो सब्जेक्ट्स को उठा लें, एक साथ दो सब्जेक्ट्स को एक साथ उठा लें। अब दो सब्जेक्ट्स को उठाएँगे तो मान लीजिए एक हिस्ट्री पढ़ रहे हैं आप, अब हिस्ट्री के साथ ज्योग्राफी नहीं, थोड़ा सा दोनों कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट हो जाएगा, तो आप पॉलिटी उठा लें, हिस्ट्री और पॉलिटी, इसका भी एनसीईआरटी और इसका भी एनसीईआरटी। फिर एक कॉपी आप काफ़ी अच्छा खासा एक कॉपी बनाएँ हिस्ट्री का और एक कॉपी आप निकाले बनाएँ पॉलिटी का। आपका जो कॉपी होगा ए फोर साइज का जो प्लेन पेज आता है ना, आप कोशिश करें ए फोर साइज का जो प्लेन पेज उसको लिखने का, क्योंकि आपका जो मेंस में कॉपी मिलता है लिखने के लिए वो प्लेन ही मिलता है आपको, ये लाइनिंग वाला नहीं मिलता है। तो आप प्लेन वाले कॉपी पर लिखने का प्रयास करें। सपोज करिए कि मान लीजिए कि आप हिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले जाहिर सी बात है कि आपको जानना पड़ेगा भाई इतिहास क्या है, इतिहास एक विषय के रूप में किस प्रकार से स्थापित है। फिर आपको ये भी पता चलेगा कि एक विश्व के इतिहास है और एक भारत के इतिहास है। इसमें अधिकतर क्वेश्चन आपको इंडियन हिस्ट्री या भारत के इतिहास है। और भारत के इतिहास के भी तीन अलग अलग पार्ट है, प्राचीन भारत है, मध्यकालीन भारत है और आधुनिक भारत है। फिर इन इतना समझने के पश्चात फिर आप एंशिएंट हिस्ट्री से स्टार्ट करेंगे। एंशिएंट हिस्ट्री को देखेंगे भाई किस एनसीईआरटी में एंशिएंट हिस्ट्री है, तो आपको पता चलेगा सिक्स क्लास का जो हिस्ट्री का बुक है वो मतलब एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में पूरा लिखा गया है। अब इसको आप शुरुआत करेंगे एकदम पेज वन से, एनसीईआरटी का पहले इंट्रोडक्शन भी दिया हो जाता है उसको भी आप पढ़ेंगे। फिर यहाँ से चीज़ों को स्टार्ट करेंगे। दो बातों को अब मैं सबसे महत्वपूर्ण बताने जा रहा हूँ। अगर चीज़ें आप पढ़कर समझ पा रहे हैं, प्रीवियस ईयर का एक क्वेश्चन पेपर भी आपके पास होगा और चीज़ों को मान लो कि एंशिएंट हिस्ट्री आप सिक्स क्लास का पूरा पढ़ लिए, पढ़ने के पश्चात आप चीज़ों को थोड़ा सा नोट डाउन करके नोट्स भी बना लिए, तो अब आपको जाना पड़ेगा अपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में और एंशिएंट हिस्ट्री से प्री और मेंस में पूछने वाले क्वेश्चंस को आपको देखना पड़ेगा कि आप कितना अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। अगर आपको चीज़ें समझने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है तो फिर आपको किसी महत्वपूर्ण गाइडलाइन की ज़रूरत है और कोई ऐसा कोचिंग संस्थान भी आपको जैसे LAKSHYA CIVIL SERVICES भी ज्वाइन करते हैं तो वहाँ से आपको इसके हिस्ट्री के बारे में मान लीजिए शुरुआत में थोड़ा सा बेसिक जानकारी आपको मिल जाएगा। चीज़ों को आप काफ़ी आसानी तरीके से, तो एक तो क्लास नोट्स आपका जो क्लास करेंगे वो बनते जाएगा, साथ ही साथ सिक्स क्लास का जो एनसीईआरटी होगा इसका निचोड़ भी इसमें शामिल होते जाएगा। उसके बाद से प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो पूछा हुआ है उसका भी कुछ इनपुट इसमें डलते जाएगा। तो प्री लेवल पे आपका पहले फ्रेम में ये प्री लेवल का कॉपी बनकर क्या हो गया, तैयार हो गया।
उसके बाद से मैन सॉरी मेडिवल इंडिया करेंगे, फिर मॉडर्न इंडिया करेंगे, ऐसे इतिहास का एक कॉपी आपका बनकर तैयार हो जाएगा। अब आप इसको चाहें तो खुद से भी पढ़कर कर सकते हैं, लेकिन खुद से पढ़कर आपको हो सकता है कि टाइम टेकिंग हो। कोचिंग संस्थान की ये भूमिका है कि जो काम आप दस दस दिन में करेंगे उसको दो चार पाँच घंटा के क्लास में हम उसको डील कर देते हैं। हो सकता है कि एनसीईआरटी के चीज़ों को समझने में या इतिहास पढ़ने में आपको काफ़ी दिक्कत है भाई। प्राग ऐतिहासिक काल क्या है, आदि ऐतिहासिक काल क्या है, ऐतिहासिक काल किसको बोलते हैं, हड़प्पा सिविलाइजेशन को फिर सिंधु घाटी सिविलाइजेशन क्यों कहा दिया जाता है, इसको कांसी युग क्यों कहा दिया जाता है, इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ, इसका पतन कैसे हुआ, पतन के लेकर इतना सारा डिबेट है। ये पहले से आपका बैकग्राउंड नहीं रहा है, एक अच्छे कॉलेज यूनिवर्सिटी से आप नहीं पढ़े हैं तो इसमें दिक्कत होगी। और ख़ास तौर पे बिहार यूनिवर्सिटी जिस प्रकार से बिहार के चलती हैं, इक्का दुक्का को छोड़ दिया जाए तो इन यूनिवर्सिटी का परफॉर्मेंस आपको भी पता है कि जेपी यूनिवर्सिटी और आसपास जितने सारे हैं किस लेवल पे कॉलेज वगैरह चलता है, आप कितने लेवल पे आपको पढ़ाया जाता है। अब इसके लिए आपको तो हेल्प लेना पड़ेगा, इसमें पुष्पाराज नहीं बनना है आपको कि नहीं हम अपने से ही खुद कर लेंगे और लेके बैठे हैं और सिक्स क्लास का एनसीईआरटी पढ़ने में ही छः महीना लगा दिए और आप कह रहे हैं कि हम सिविल सर्विस का तैयारी कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। प्लीज़ इसको आप मतलब सीरियसली लीजिए। सिक्स क्लास का एनसीईआरटी मुश्किल से पंद्रह बीस दिन में आपका समाप्त हो जाना चाहिए अगर सेल्फ स्टडी से इसको अच्छे से कर रहे हैं तो। बाकी सब्जेक्ट्स भी ना पंद्रह सोलह सेगमेंट आपको टोटल आठ सेगमेंट तो यहीं पे पढ़ना है, पंद्रह सोलह सेगमेंट्स आपको टोटल फुलफिल करना है। कैसे पॉसिबल होगा आप सिक्स क्लास के एनसीईआरटी को केवल पढ़ते ही रह जाएंगे। तो यहीं पे हम कोचिंग संस्थान आपको थोड़ा सा हेल्प करते हैं और अपने अनुभव के माध्यम से चीज़ों को आपको समझाने का प्रयास करते हैं और स्टेप बाय स्टेप आपको आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। कोचिंग संस्थान में जुड़ने से एक आपको पर्सनल कोच भी मिल जाता है। समय समय पर कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो एक सप्ताह दस दिन का पर्सनली आकर आप मुलाकात कर कर चीज़ों को पढ़ पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं कि सर मैं ये पढ़ रहा हूँ, ये चीज़ें हैं, आगे इसको किस तरह से अप्लाई करना है, मेंस वगैरह किस प्रकार से लिखा जाता है, ये सारी चीज़ें आपको टीचर्स या फिर कोचिंग संस्थान के द्वारा पता चल जाएगा। मे बी अदर्स जगह पे क्या है, लेकिन मेरे संस्थान में आप अगर ज्वाइन करते हैं तो इतनी सारी चीज़ें कराया जाता है, जो बच्चे यहाँ पे क्लास करते हैं उनसे आप वो पता कर सकते हैं। दूसरा, मान लीजिए कि साथ में आप पॉलिटी पढ़ेंगे तो पॉलिटी के लिए भी सेम है, पहले सिक्स क्लास का पॉलिटी का किताब उठाइए, चीज़ों को समझने का प्रयास करिए, फिर वहाँ से अपने स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को आगे बढ़ाइए। तो छः सात महीने के अंतर्गत ये कम से कम चार सब्जेक्ट, ये छः सात महीने के अंतर्गत इन चार सब्जेक्ट्स पे एक आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो जाना चाहिए, एक अच्छी खासी समझ आपके पास हो जाना चाहिए। उसके पश्चात एक नोट्स भी इन चारों सब्जेक्ट्स का बनकर तैयार हो जाना चाहिए। फिर आगे चलकर अगले स्टेप में मेंस में पहुंचेंगे तो हम आपको बताएंगे कि क्या प्रक्रिया होगा। इतना करने के पश्चात जब आपका पूरा बेसिक आपको समझ में आ गया कि चलिए भाई इतिहास आपके बारे में थोड़ा सा आप जान गए कि भाई ये दिल्ली सल्तनत है, ये मुगल है, यहाँ से अंग्रेज आए, ये औरंगजेब है, ये तमाम चीज़ें मुगल कहाँ से आए, क्यों भारत आए, ये गुप्ता एम्पायर है, ये मौर्य डायनेस्टी है, ये वैदिक काल है, ये यूरोपियंस है, ये देश का गुलाम होना, फिर देश की स्वतंत्रता आंदोलन, एक पूरा एक खाका आपके दिमाग में बन गया। आपको इतिहास की एक अच्छी खासी समझ आपके दिमाग में बन गई है। वैसे ही आप ज्योग्राफी के बारे में, वर्ल्ड ज्योग्राफी समझ गए, फिर इंडियन ज्योग्राफी समझ गए, फिर थोड़ा सा बिहार का ज्योग्राफी या बिहार स्पेशल के किसी बुक से कर लिए। वैसे ही पॉलिटी के अंतर्गत पार्लियामेंट समझ गए, प्राइम मिनिस्टर, ये तमाम चीज़ें, विधानमंडल, सुप्रीम कोर्ट क्या है, ये तमाम चीज़ें, थोड़ा बहुत एक ओवरऑल खाका बन गया, एक कॉपी आपका तैयार हो गया, जिससे आगे चलकर पीटी के मतलब बहुत सारे क्वेश्चन आप इससे हैंडल कर लेंगे। हम जो बेसिक क्लास बच्चों को देते हैं, जो सामान्यतः दो प्रकार के क्लासेस मेरे यहाँ भी चलता है, एक BPSC फाउंडेशन और कुछ बेसिक। तो हम बच्चों को जो शुरुआत में होता है पहले बेसिक ही बोलते हैं करिए, पहले आठ से दस महीना बेसिक आराम से धैर्य के साथ करिए। क्योंकि आप जिस परीक्षा को देने जा रहे हैं वहां पे एक बहुत बड़े पैसेंस की आवश्यकता होती है। आपको छः सात माह एकदम पहले से ये स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को करना है। शुरुआत से ही आप तिस्मार खान बनने का प्रयास न करेंगे कि आइए और पहले ही आपको आंसर राइटिंग और ये तमाम चीज़ें शुरुआत से ही। आप पहले समझिए एक बार सब्जेक्ट्स को, गहराई में चीज़ों को समझिए, और ऐसा नहीं कि शुरुआत से आप ऑनलाइनर रटने लगे। सिविल सर्विस की तैयारी करने वाले यहाँ तक कि अधिकांश संस्थानों में भी हमने देखा है कि सिविल सर्विस के नाम पे वो मतलब कराते क्या है, मतलब फैक्ट्स वगैरह एकदम अपना कराने के चक्कर में पड़े हुए हैं। आपको फैक्ट्स के पीछे नहीं भागना है। फैक्ट्स तो, तो पीटी जब एग्जाम होगा उस समय आपको उस लेवल पे पहुंचा दिया जाएगा। आपको चीज़ों को पहले डेप्थ में जाकर काफ़ी गहराई के साथ, काफ़ी गहराई के साथ चीज़ों को समझना है कि इतिहास में 600 बीसी के पश्चात अगर राज्यों का उदय हुआ तो ऐसा क्या रीजन रहा कि 600 बीसी में ही राज्यों का उदय हुआ। ठीक है, पानीपत की इतनी महत्व, पानीपत का युद्ध इतिहास में इतना निर्णायक रहा, तो क्यों पानीपत इतना इंपॉर्टेंट था और युद्ध के माध्यम से और वहां पे क्या मतलब ऐसा विशेष था, अंग्रेज भारत में क्यों सक्सेस हो गए, बाकी यूरोपियन कंपनियां क्यों नहीं सक्सेस हो पाई, ये चीजों को सोचना पड़ेगा। समाज एवं धर्म सुधार आंदोलन भारत में क्यों स्टार्ट हुआ, अगर 200 साल पहले स्टार्ट हो गया होता तो क्या इंपैक्ट पड़ता भारत पे, क्या भारत गुलाम हो पाता, किस प्रकार से ब्रिटिश ने हमको गुलाम बना लिया, मुट्ठी भर अंग्रेज आकर भारतीयों को गुलाम बना लिया। इन चीजों को समझना है, रटना नहीं है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन इतना में हुआ, वो पीटी के समय की बात है, वो पीटी के समय आप उसको रटेंगे। अभी आप तैयारी शुरू किए हैं और वन लाइनर नोट्स बना रहे हैं कि ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, ये अभी जरूरी नहीं है आपको। अभी आपको चीजों को समझना है। पॉलिटी पढ़ रहे हैं तो आर्टिकल के पीछे नहीं भागना है, पहले समझना है कि भाई प्राइम मिनिस्टर का नियुक्ति अप्रत्यक्ष क्यों होता है, प्रेसिडेंट को क्यों अप्रत्यक्ष का, सॉरी, इनको क्यों अप्रत्यक्ष होता है, मतलब इनको पावर क्यों कम दिया गया है और प्राइम मिनिस्टर और मंत्री परिषद को पावर क्यों ज्यादा दिया गया है, पार्लियामेंट किस प्रकार से काम करती है, संसद किस प्रकार से काम करती है। नहीं जो लोकसभा आप रट रहे हैं और राज्यसभा लेकर बैठे हुए हैं, आपको ये समझना है कि संसद का मतलब क्या होता है, इसका काम क्या सौंपा गया, किस प्रकार से संसद कार्य कर रही है, तब तो आगे चलकर आप मेंस के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। नहीं तो BPSC में क्वेश्चन पूछेगा कि राष्ट्रपति एक घर के वैसे बुजुर्ग की भांति है जो अधिकार तो सब कुछ रखता है, किसी को डांट नहीं सकता है।
अब ये कैसे हैंडल कर पाएंगे आप फैक्ट्स नंबर के? पिछले बार का क्वेश्चन पूछा गया है ये सिक्सटी सेवन, शायद सिक्सटी सिक्स या सिक्सटी फाइव का क्वेश्चन है। कैसे पॉसिबल है इस क्वेश्चन? आपको लगता है कि आपको हो पाएगा? आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार का योगदान बताएं, बिहार का योगदान। आपको लगता है कि फैक्ट्स केवल पढ़कर बिहार के योगदान को आप लिख देंगे? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण परिणाम पूछा जाएगा, असहयोग आंदोलन में बिहार का योगदान पूछा जाएगा। और भूलकर भी मेंस का पेपर तो आप तो रट कर दे ही नहीं सकते हैं। तो इसलिए कम से कम से कम अगर आप कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी अगर आपको लगता है कि सेल्फ स्टडी से करना है तो पहले एक ओवर वॉच करिए और आठ से दस घंटे पढ़ाई करके एक साथ दो सब्जेक्ट को लेकर आगे बढ़िए और आठ से दस महीने में हिस्ट्री, फिर ज्योग्राफी, फिर पॉलिटिकल साइंस और फिर इकोनॉमिक्स, इन चारों सब्जेक्ट्स को पहले एक बार अच्छा से क्लियर कर लीजिए। इस बीच में आपको तीन, पाँच से छः बार एनसीईआरटी को पढ़ जाना है और इसके लास्ट में जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उसको भी बना लेना है और किसी विशेष पर्सन से उसको चेक भी करा लेना है, अपने से नहीं बैठकर थोड़ा बहुत चेक कराना, अपने सीनियर एक ढूंढ लेना है जो आपको कोच की भांति समय समय पर बताते रहे भाई आपको क्या करना है। ठीक है, इतना करने के पश्चात आप पहुंचते हैं मेंस के प्रिपरेशन। इतना अगर आपने कर लिया तब हम BPSC मेंस का, हम आपको BPSC मेंस का सिलेबस अब आपको हम बताने जा रहे हैं। मेंस जिसको सामान्यतः मुख्य परीक्षा के नाम से जाना जाता है। तो परीक्षा तो आपका मेन यही है, मुख्य परीक्षा। वो तो एक प्रकार का प्रीटी स्क्रीनिंग टेस्ट है जहां पे कुछ लोगों को बस बाहर कर देना है, कुछ वैसे लोगों को चुन लेना है जो आगे चलकर अधिकारी बनने के लायक है और वो मेंस का पेपर लिखेंगे। तो इसमें हम आपको बता दें कि ये BPSC के मेंस के अंतर्गत टोटल चार पेपर होते हैं। सबसे पहले एक सामान्य हिंदी का पेपर होता है। ये सामान्य हिंदी का पेपर सौ नंबर का होता है। सौ नंबर का ये मात्र इसमें से तीस अंक ला देना है और ये केवल क्वालिफाइंग है, मतलब इसको पास कर देना, इसका मार्क्स आगे नहीं जुटेगा, क्वालिफाइंग है, मार्क्स आगे नहीं जुटेगा। ठीक है, तो ये केवल पासिंग मार्क्स है। अब हिंदी माध्यम से आप तैयारी कर रहे हैं तो इस हिंदी को पास करना हमें नहीं लगता है कि बहुत चैलेंजिंग होने वाला है, इसलिए आप इसकी तैयारी के लिए कोई विशेष ध्यान न लें। आराम से कैसे वगैरह लिखने का आता है, कोई संज्ञा सर्वनाम विशेषण टाइप का, वो आराम से इसको कर ले जाएंगे, कोई दिक्कत परेशानी इसमें नहीं है। अब चूंकि इसका मार्क्स भी नहीं जुड़ता है इसलिए इसके पीछे भी नहीं पड़ना है, सौ में से तीस नंबर ला देना है। आपका मार्क्स जुड़ता है, एक होता है जीएस पेपर वन, जिसको सामान्य अध्ययन पेपर वन बोलते हैं, और ये होता है आपका तीन सौ मार्क्स का। एक होता है GS paper two, GS paper two ये भी होता है आपका तीन सौ मार्क्स का, और एक होता है आपका ऑप्शनल, ऑप्शनल ये भी होता है आपका तीन सौ मार्क्स का। तो टोटल तीन सौ और तीन सौ गुणा करेंगे तीनों में तो ये टोटल कितना हो गया, नौ सौ मार्क्स का। आपका मेंस का पेपर होगा कितना, नौ सौ मार्क्स का। अब जीएस पेपर वन में क्या है, जीएस पेपर टू में क्या है, ये किसी अलग लेक्चर में हम इसको थोड़ा सा डिटेल्स में आपको एलेबोरेट करके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ डील करेंगे। थोड़ा बहुत जीएस पेपर वन के हम सिलेबस के बारे में आपको बता दें तो आपको जीएस पेपर में तीन सेगमेंट आपको मिलेंगे जीएस पेपर वन में। सबसे पहले तो आपको हिस्ट्री मिलेगा, हिस्ट्री एंड कल्चर मिलेगा, इसी में आपको करंट अफेयर्स मिलेगा और इसी में डीआई कुछ मैथमेटिक्स के पाई चार्ट करके वाला क्वेश्चन आते हैं, ये आपको मिलेंगे।
जीएस पेपर टू के अंतर्गत अगर हम बात करें जीएस पेपर टू तो सबसे पहले आपको पॉलिटी मिलेगा, फिर आपको यहाँ पे इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी दोनों एक साथ एक ही फेज में मिल जाएगा, और यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिलेगा। साइंस जनरल साइंस नहीं है, यहाँ पे इसरो, डीआरडीओ, कृषि में साइंस टेक्नोलॉजी का योगदान, ये सब पूछा जाता है। तो छह सेगमेंट यहाँ पे हो गए। अब यहाँ पे देखो, वहाँ पे आपने हिस्ट्री पढ़ा है प्री के लिए, मतलब प्री जब आप बेसिक कर रहे हैं तो आपने पॉलिटिकल पढ़ लिया है, आपने इकोनॉमिक्स पढ़ लिया, आपने ज्योग्राफी पढ़ लिया। अब इन चारों सब्जेक्ट्स को अब आपको यहाँ पे हम फैसिलिटी देते हैं फाउंडेशन बैच का, या फिर आप यहाँ पे फाउंडेशन ज्वाइन करेंगे। अब स्पेशली आपका टारगेट होगा सिर्फ और सिर्फ मेंस के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन करने पर। हम जो आपको फाउंडेशन बैच में कराते हैं वो दिल्ली मुखर्जी नगर के नोट्स से हम कराते हैं, क्योंकि आपको पता है दिल्ली मुखर्जी नगर से मैंने क्लास किया है और जो नोट्स है वो हम आपके फाउंडेशन बैच में कराते हैं। आप दिल्ली जाकर सेम टीचर का वही क्लास करेंगे तो फिर वही नोट्स आपको, मे भी हमको उम्मीद है कि 80% वही नोट्स आपको कराया जाएगा वहां पे भी। नहीं विश्वास हो ना तो कभी जाकर घूमकर आप देख सकते हैं। तो हम दिल्ली के मुखर्जी नगर के नोट्स से सीधे हम आपको फाउंडेशन में तैयारी करवाते हैं और चीज़ों को काफ़ी सिंपल तरीके से किस प्रकार से यहाँ पे हम आपको बताते हैं कि, कि मेंसर, मेंस आंसर राइटिंग किस प्रकार से करना है, कोई क्वेश्चन आ गया तो उसको स्टार्टिंग कैसे लेंगे हम, बॉडी पार्ट कैसे लिखेंगे, फिर अपना कंक्लूड कैसे करेंगे, निष्कर्ष कैसे देंगे, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम आपको काफ़ी बेहतरीन तरीके से समझाते हैं। ठीक है, आप परेशान ना होइए, हम पेपर वन और पेपर टू और ऑप्शनल के बारे में एक डिटेल अलग-अलग तीनों पे हम वीडियो बनाएंगे, जहाँ पे चीज़ों को काफ़ी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ अटैच करके हम आपको दिखाएंगे। तो ये आपका मेंस का पेपर हो गया। टोटल तीन पेपर ही आपको स्पेशली 900 नंबर का होता है। अब यहाँ पे 120 नंबर का आपका इंटरव्यू या पर्सनालिटी टेस्ट हो जाता है। पर्सनालिटी टेस्ट मतलब कि अब देखो आपने इतना मेहनत से मेंस क्वालिफाई किया है, इंटरव्यूअर को पता है कि आप में अब ज्ञान की मतलब उतना लेवल है। अब आपके पर्सनालिटी को चेक किया जाता है कि आप कितने ईमानदारी पूर्वक से वो सर्विस दे सकते हैं, आप कितने अपने समाज के प्रति, अपने राज्य के प्रति कितने ईमानदार हैं। ऐसा तो नहीं है कि धोखाधड़ी करने के लिए आप कमीशन में आ रहे हैं। तो कुछ आसान आसान क्वेश्चंस पूछ के आपके पर्सनालिटी को चेक किया जाता है इंटरव्यूअर के द्वारा। जो टॉप लेवल के तीन चार पांच इंटरव्यूअर होते हैं वो आपके पर्सनालिटी को क्या करते हैं, चेक करते हैं। तो इसके लिए भी धीरे धीरे हम आगे बात करेंगे इंटरव्यू के लिए धीरे धीरे अपने आप को किस प्रकार से आप डेवलप करें। और फिर मेंस के प्रिपरेशन के लिए भी तो आप फाउंडेशन वगैरह ज्वाइन करते हैं या फाउंडेशन यहाँ से मेंस की प्रक्रिया आरंभ होगी। नेक्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कर, करना है कि देखो अब जो भी आप एग्जामिनेशन की तैयारी करेंगे, आप एग्जामिनेशन की, तो इसमें देखो 900 नंबर का मेंस है और प्लस 120 नंबर का क्या है, इंटरव्यू है। ये टोटल को इंक्लूड करेंगे तो 1020 नंबर का ये हो गया।
अब इस 1020 के अगर बात करें, 1000, अच्छा एक बात थोड़ा सा बताना मैं भूल गया। अब देखो हिस्ट्री ज्योग्राफी जो चारों सब्जेक्ट आपने किया था वहाँ पे फर्स्ट स्टेज में, अब सेकंड स्टेज में आप फाउंडेशन के साथ इसके साथ साथ एक रेफरेंस बुक भी थोड़ा सा पढ़ेंगे आप, जैसे पॉलिटी तो लक्ष्मीकांत, हिस्ट्री तो फिर स्पेक्ट्रम, ज्योग्राफी महेश बर्नवाल, इस प्रकार से एक थोड़ा सा ऑथेंटिक बुक भी आप पढ़ेंगे और चीज़ों को और डेप्थ में पहुंचेंगे। इसके अलावा कुछ अलग से पीडीएफ सीडीएफ की जरूरत भी आपको नहीं पड़ेगी। एक क्लास नोट्स, एनसीईआरटी और एक रेफरेंस बुक, मात्र एक रेफरेंस बुक। दस किताब घर में लाइब्रेरी बनाने की आवश्यकता नहीं है। एक किताब को दस बार पढ़े वही मच बेटर है कि दस किताब को एक बार पढ़े, उससे बेहतर है कि एक ही किताब को आप बार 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 पढ़ें और चीज़ों को समझें। तो हम बता रहे थे कि 900 नंबर का आपका मेंस और 120 नंबर का इंटरव्यू। प्रीवियस ईयर कुछ कट ऑफ हम देख लें तो लगभग 500 आप क्रॉस कर जाते हैं ना, तो आप किसी कहीं ना कहीं लिस्ट में आपका नाम आ जाता है। अब देखो 50% ही मात्र इसमें से आपको लाना है, 50% का आपको लग रहा है कि काफ़ी आसान है, लेकिन पसीने छुड़ा देता है ये 50% लाने के लिए। अब देखो मान लो कि 500 पे कट ऑफ बना, 120 नंबर का इंटरव्यू है। अब यहाँ पे मेंस की क्या भूमिका है हम बता रहे हैं। मान लीजिए कि आपका मेंस में 400 नंबर आया, आपका खूब बेहतरीन से बेहतरीन इंटरव्यू जाएगा ना, तब 90 नंबर मिल सकता है। टोटल कितना हुआ 490, आप लिस्ट से बाहर हो जाएंगे, जबकि आपका इंटरव्यू बहुत फैंटास्टिक गया था। दूसरी तरफ एक बच्चा है जो 450 नंबर जिसका मेंस में है। इंटरव्यू की एक खास बात है कि कुछ मिनिमम मार्क्स मिलते ही मिलते हैं, मुश्किल से इसको 60-70 नंबर में मिल गया ना तभी इसका 520 और कटऑफ से बहुत आगे है, अच्छा खासा रैंक होल्ड कर लेगा और अच्छे खासे पद पे ये क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा। तो मेनली आपको फोकस करना है कहाँ पे, इस पेपर पे, इस मेंस मेंस के इस 900 नंबर पे फोकस करना है, 900 नंबर पे फोकस करना है, जिसमें जीएस के दो पेपर, पेपर वन और पेपर टू ये होगा आपका, और एक होगा ऑप्शनल का पेपर। इन तीनों चीज, तीनों चीज़ों को आप काफ़ी बेहतरीन तरीके से काफ़ी डेप्थ में जाकर देखो। BPSC की एक खासियत ये भी है कि इसका सिलेबस जो है वो कंसाइज है। आपका जो पेपर वन है ना वो उसमें टोटल देखो आठ क्वेश्चन उसमें पेपर वन में आपको मिलेंगे, आठ क्वेश्चन मात्र। सोलह क्वेश्चन आते हैं पेपर वन में, कभी कभी पंद्रह और सोलह क्वेश्चन आ जाएंगे, इसमें से सेलेक्ट करके आपको आठ क्वेश्चन। ये सब BPSC में ही फैसिलिटी है कि सिलेक्ट सेलेक्टिव कुछ क्वेश्चंस आपको लिखने को मिलते हैं। वैसे ही पेपर टू में पंद्रह से सोलह क्वेश्चन आएंगे, इसमें से सेलेक्ट करके आठ क्वेश्चन। आपके हिस्ट्री ऑप्शनल में बारह क्वेश्चन आएंगे, मतलब ऑप्शनल कोई भी लेते हैं बारह क्वेश्चन आएंगे, सेलेक्ट लेके छः को लिखना है, ठीक है। तो आप थोड़ा सा BPSC में ये खासियत है कि यहाँ पे सिलेक्टिव है और ये तमाम चीज़ें। BPSC फीमेल के लिए एक लेवल पे भी मतलब है कि यहाँ पे फीमेल के लिए तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन है, आरक्षण है यहाँ पे फीमेल के लिए। ऐसा सिर्फ बिहार में ही पॉसिबल भी है कि आपके लिए अलग से कट ऑफ वगैरह बनता है तो आपके लिए चीज़ें और भी आसान है। इसलिए आप देखते हैं BPSC का जब कट ऑफ आता है तो मेल का अलग आता है, फीमेल का अलग आता है, जो लगभग मेल से दस बारह नंबर हमेशा कम ही रहता है सामान्य केस में।
ठीक है, अब यहाँ से हम थोड़ा सा बात करें। अब देखो ऑप्शनल की भूमिका यहाँ पे काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है, जो आपका वैकल्पिक विषय होगा। अब ये देखो 300 नंबर का होगा। ऑप्शनल को सिलेक्टिव करने में भी आपको थोड़ा सा सोच विचार के अपने ऑप्शनल को सिलेक्ट करना है। और मान लीजिए कि आप हिंदी लिटरेचर ऑप्शनल ले लेते हैं तो केवल 300 नंबर। अगर सपोज करिए कि आप हिस्ट्री ऑप्शनल लेते हैं तो पहली बात कि LAKSHYA CIVIL SERVICES जो मैं हिस्ट्री का ऑप्शनल क्लास भी लेता हूँ, क्योंकि आपको पता है कि दिल्ली मुखर्जी नगर के बेहतरीन से बेहतरीन हिस्ट्री के जो टीचर हैं मणिकांत सिंह, उनके पास हमने इतिहास पढ़ा हुआ है अपना ऑप्शनल, और इनका क्लास नोट्स भी हमने काफ़ी रखा मतलब है, और इनका प्रिंटेड नोट्स भी है। तो हम अपने फाउंडेशन बैच में ऑप्शनल में ये प्रिंटेड नोट्स प्रोवाइड कराते हैं और ये क्लास नोट्स को हम खुद आपको पढ़ा के समझाते हैं, तो काफ़ी चीज़ें आपको आसान हो जाएंगी। तो 300 नंबर का तो ऑप्शनल हिस्ट्री वाला कर लेंगे, 120 नंबर का जो आपका फर्स्ट पेपर में इतिहास है उसको भी कर लेंगे, 30 से 35 क्वेश्चन आपका प्री में आएगा, आएगा उसको भी आप हिस्ट्री से कवर अप कर लेंगे। इतना फायदा आपको इतिहास देगा। <coughs> अब मान लो कि आप, मान लीजिए कि आप ले लेते हैं कि आप हिंदी साहित्य ले लेते हैं, कैसे पॉसिबल होगा? हिंदी साहित्य से आप एक तो उसका ना तो मेंस में कोई पेपर 1 2 में कोई योगदान है, ना तो प्रीलिम्स में उसका कोई योगदान है, दूसरा गोपालगंज में उसका टीचर ढूंढना भी आपके लिए मुश्किल है। और भी कोई सब्जेक्ट्स लग लेते हैं तो हमको नहीं लगता कि गोपालगंज में कोई ऑप्शनल के लेवल पे उस प्रकार का आपको क्लास दे पाएगा। अब कहने के लिए सिविल सर्विस की कोचिंग है, नाम सिविल सर्विसेज लिखा हुआ है, अपना काम मतलब वो चला रहे हैं, लेकिन आप वहाँ पे क्लास करते होंगे या क्लास करके देखिए क्या सिविल सर्विस के उस रिक्वायरमेंट को आपको फुलफिल भी करते हैं, क्या कभी क्वेश्चन राइटिंग और इन चीज़ों पे बात होती है, आपके समय समय पर ही आप ये जांच पड़ताल कर पाते हैं कि अभी आप कहाँ तक पहुँचे। ये कुछ भी सामान्यतः आपको बस ऐसे चल रहा है तो चल रहा है, ठीक है। तो इन सभी बातों को भी दिमाग में रखना है। समय समय पर देखो, मैं बोलता हूँ कि समय समय पर अपने आप को जांच पड़ताल भी करते रहना चाहिए, ऐसे हवाबाजी में तीर नहीं चलाना चाहिए। मान लो कि हमको जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी जा निकले हैं, कन्याकुमारी से जम्मू कश्मीर के लिए, तो समय समय पर हमको दे रुक कर देखना पड़ेगा कि अभी तक यहाँ पहुँचे कि यहाँ पहुँचे कि कहाँ पहुँचे। ऐसा नहीं कि आपने सिविल सर्विस और BPSC के एग्जाम तैयारी लग गए और साल भर में एकदम घूमते फिरते एंजॉय करते हुए चल रहे हैं, कुछ आइडिया ही नहीं लग रहा है क्या पढ़ें, कोई आकर कुछ पूछ दिया तो फिर आप थोड़ा सा कन्फ्यूजन में आप ही फंस गए। आपको समय समय पे जांच पड़ताल करना होगा। छः माह पढ़ने के बाद से अपने आप से पूछना पड़ेगा कि भाई छः महीने में हमने कितना पढ़ा, कौन कौन सा सब्जेक्ट मेरा कंप्लीट हो गया, उसका प्री लेवल पे कि क्या हमने बनाया, उसका मेंस लेवल पे क्या बनाया। ये चीज़ों आपको रुक रुक कर समझना पड़ेगा अभी तक हम कहाँ तक पहुँचे हैं इस खेल में, और BPSC के एग्जाम के कितने तक सिलेबस हमने कंप्लीट कर लिया है। वैसा थोड़े वो एग्जाम होगा तो फिर आप तैयारी करेंगे, ऐसा नहीं होता है।
आप एक बार पहले सिलेबस को पूरा कंप्लीट करेंगे तो समय समय पर अपने आप को थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि अभी आपने किस, कितना मतलब पढ़ लिया और कितना अभी जाना बाकी है, कितने रास्ते को तय कर लिया और कितना रास्ता अभी जाना बाकी है। ईमानदारी पूर्वक ये सभी काम आपको खुद ब खुद करना पड़ेगा, या किसी गाइडर के, कोच के आप या किसी पर्सनल व्यक्ति से कोई सलाह लेते हैं तो इन सारी चीज़ों को समय समय पर मॉनिटर करना पड़ेगा। नहीं तो इस फील्ड में बहुत सारे लोग तैयारी करते हैं और बहुत सारे लोग तैयारी करते करते तैयारी करते ही रह जाते हैं। आपको उस लेवल पे नहीं पहुंचना है, आपके पास पूरा अपॉर्चुनिटी है और दो ढाई तीन साल का जो ग्रेजुएशन का समय मिला है इसका उपयोग करके उस लेवल पे पहुंचा जाना है कि भविष्य में आप अधिकारी बने और अधिकारी बने अपने समाज, अपने क्षेत्र, अपने नाम, अपने देश का नाम रोशन करें और पूरी तरह से एक लेवल का मतलब आप काम करें। तो इन चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप समझनी है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आपको एक समय समय पर गाइड करने वाला भी ज़रूरी होगा, क्योंकि अकेले आप मान लीजिए कि सपोज करें अकेले किताब उठाकर सुबह ये पढ़ें, शाम को ये पढ़ें, थोड़ा सा मिस मिस माइंड हो जाता है वो चीज़ें। इसलिए समय समय पर उस लेवल का एक गाइडलाइनर भी आपको ज़रूरत पड़ेगा जो इन चीज़ों को जानता हो। ऐसा नहीं कि किसी से भी आप गाइड लेना स्टार्ट कर दें। दिक्कत यह है कि इंडिया या बिहार की बात करें, भारत के लोगों की एक खासियत है, जानता कुछ नहीं है लेकिन कुछ भी सलाह मांगी वो देगा आपको ज़रूर। BPSC को खुद उसको नहीं पता है कि सिलेबस क्या है, वो भी आपको सलाह दे देगा कि एनसीईआरटी पढ़िए, ये पढ़िए, वो पढ़िए, फला पढ़िए, ढिमका पढ़िए। तो वैसे लोगों से सलाह भी नहीं लेना है, थोड़ा सा लेवल का आदमी खोजिए आप, ठीक है। आप चाहें तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं, मेरे दिए गए नंबर पे कॉल करके, मैसेज करके इन चीज़ों के बारे में जितना जानकारी आपको चाहिए वो सारी चीज़ें हम प्रोवाइड कर सकते हैं। मेरे ऑफिस पे आकर यहाँ पे LAKSHYA CIVIL SERVICES पर आप मुलाकात करके ऑफलाइन भी चीज़ों को आप समझ सकते हैं, लेकिन ज़रूरी है इन चीज़ों को समझना और ये तमाम बातें। नेक्स्ट अगर हम बात करें कुछ और आपके बेसिक बातों पे, तो अब देखो आगे कुछ बात करें तो देखो एक मैराथन दौड़ है, बोले कम से कम 10 से 12 घंटा रेगुलर आपको पढ़ाई पे देना पड़ेगा। 10 से 12 घंटा, कम से कम 10 घंटा तो आपको पर डे आपको निकालना ही पड़ेगा। अगर इतना आप पढ़ाई पर डे नहीं निकाल पा रहे हैं तो फिर आप सिविल सर्विस के दौड़ में मान लीजिए कि वर्किंग प्रोफेशनल है तभी आपको 8 घंटा तो चाहिए। कोई काम वगैरह कर रहे हैं या फिर मान लीजिए कोई महिला है जिनकी शादी वादी हो गई है तो कम से कम 7-8 घंटा तो आपको समय निकालना पड़ेगा। अगर शुरुआत में है तो तब टाइम चाहिए 8 घंटे। एक बार आपने सिलेबस कर लिया है तो 5-6 घंटा में भी आपका काम चल जाएगा, एक बार पूरा सिलेबस कंप्लीट है तो। क्योंकि इसमें देखो भाई बहुत मतलब इसमें भीड़ है इसके एग्जामिनेशन में। आपको लगता है ना मतलब 6 लाख लोग, अगर यूपीएससी की बात करें तो लगभग 10 लाख लोग मतलब हर साल फॉर्म भरते हैं, 10 लाख लोग फॉर्म भरते हैं। आप जिस लेवल पे एग्जामिनेशन की तैयारी का आपने प्लान किया है सिविल सर्विस एग्जामिनेशन का, ये अपने आप में एक मतलब काफ़ी अपने आप पे प्राउड फील करने वाली बात है कि समाज में आप वैसे कुछ एक आध दो परसेंट लोगों में हैं, एक दो परसेंट लोगों में हैं जिन्होंने सोचा है कि हमको सिविल सर्विस का पेपर की तैयारी करना है। सोचा है अभी आपने?
आप रेलवे, एसएससी और तमाम रेलवे में ग्रुप डी का दो दशमलव समथिंग करोड़ फॉर्म गिरा हुआ था, जबकि पाँच सौ रुपये उसका फ़ी होता है फॉर्म भरने का था। और भी पेपर लाखों लाखों के फॉर्म, मतलब करोड़ों में फॉर्म आ जाते हैं। एसएससी की ही बात करें तो तीस पैंतीस लाख लोग लगभग पेपर देते हैं। अब इसमें कितना, दस लाख, मुश्किल से पाँच लाख लोग अपीयर होते हैं। BPSC में पाँच लाख छः लाख लोग फॉर्म भरते हैं, आधा लोग मतलब सत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट लोग अपीयर होते हैं। इसमें भी सीरियस कैंडिडेट बहुत कम ही होते हैं। तो इतने लोगों में आप हैं, इस श्रेणी में हैं, मतलब भारत के एक दो परसेंट भी नहीं, मतलब जितने लोग तैयारी कर रहे हैं ना, वो एक दो परसेंट में आप अपने आप को डाला है, आपने उतना हिम्मत जुटाया है कि हमको सिविल सर्विस का तैयारी कर रहे हैं। मात्र सौ रुपया का फॉर्म आता है, लोग इतना भी हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं कि सिविल सर्विस का फॉर्म डालना है। इसी बात से आप अंदाजा लगा लीजिए, आपने अब हिम्मत जुटा लिया है, आपने कमर कस लिया है कि हमको सिविल सर्विस अधिकारी बनना है और अपने आप में एक मतलब मुकाम हासिल करना है। नहीं तो बाकी तो दुनिया ऐसे चल ही रही है, सात अरब पॉपुलेशन ऐसे जी खा पी कर तो समाप्त हो गई ही। एक दो परसेंट जो लोग दुनिया को चला रहे हैं, उस श्रेणी में जाना है तो फिर उस लेवल का मेहनत आपको चाहिए। जब तक उस लेवल का मेहनत नहीं करेंगे, इतना सेल्फ स्टडी को आप नहीं देंगे, सेल्फ स्टडी ही सिर्फ मतलब ये भी नहीं बनता है, आपको सही गाइडलाइन भी चाहिए। मेहनत ही सब कुछ नहीं होता है, मेहनत के साथ साथ एक अच्छे मार्गदर्शक की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। ऐसा नहीं तो आप कुछ और पढ़ रहे हैं और एग्जामिनेशन का पैटर्न कुछ और है, दिन भर बैठकर एनसीईआरटी रंग रहे हैं और कुछ और लगे हुए हैं, मोबाइल निकालकर करंट अफेयर्स वन लाइनर लिख रहे हैं जिसका एग्जामिनेशन में कोई रेलिवेंस नहीं है, तो फिर आप मतलब मेहनत तो कर रहे हैं, आप ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन एग्जामिनेशन से दूर भी होते जा रहे हैं। एग्जाम पास कर लीजिए, उसके बाद से ज्ञान प्राप्त कर रहे रहिए, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि आपको कम से कम 10 से 12 घंटा सेल्फ स्टडी के लिए चाहिए। इसमें मान लीजिए कि एक दो एक क्लास या दो क्लास करते हैं तो दो तीन घंटा क्लास होगा, फिर जो क्लास करेंगे उसको समय पर जाकर घर पे उसको रिवीजन करेंगे और एक बार बेसिक फिर फाउंडेशन, उसके बाद से दो ढाई साल अगर लगातार आप कंटिन्यू इस प्रक्रिया से गुजरते हैं तो फिर आप जब पेपर आएगा उस समय आपको भटकने की ज़रूरत नहीं है, आप उस लेवल पे पहुंच जाएंगे कि चीज़ें वहाँ से आपको करना आसान हो जाएगा। आगे कुछ बात करें तो देखो भाई, एक जो ये प्रिपरेशन है, अब इस फील्ड में आपको मोटिवेट मोटिवेट करने वाले भी लोग मिलेंगे, डिस्करेज करने वाले भी लोग मिलेंगे, आपको अलग-अलग सलाह देने वाले भी लोग मिलेंगे कि आप ये करिए वो ना करिए और ये तमाम चीज़ें। आपको परेशान नहीं होना है, लोग कमेंट मारें, कमेंटबाजी में, ये सब चीज़ों पे आपको नहीं जाना है। आपको अपने स्ट्रेंथ और अपने वीकनेसेस को देखना है कि मेरी क्या कमजोरियां है, मैं किन किन सब्जेक्ट को पढ़ चुका हूँ, किन किन को पढ़ना बाकी है। कोई कमेंटबाजी कर रहा है कि आप सिविल सर्विस आईएएस बनेंगे, वो बनेंगे, कभी कभी बोलता है वीडियो बनेंगे भाई साहब, वीडियो बनेंगे। इस प्रकार के कमेंट्स आपको परेशान नहीं होना है, बस उसको दिमाग में दिल में बैठा लेना है, ठीक है भाई चार साल के बाद मिलकर हम तुमको बताएंगे कि आगे हम क्या बने थे और क्या बनने जा रहे हैं। चार साल के बाद तुमको पता चलेगा कि हम क्या बन बनकर तुमसे मिलेंगे।
फिर इन बीच में आप अपने आप को किस प्रकार से पूरी तरह से तैयार करेंगे इस एग्जामिनेशन के लिए, समय समय पर इन चीज़ों को आप किस प्रकार से मैनेज करेंगे, आप समय समय पर और भी कोई जानकारी चाहें तो यहाँ आप यहाँ से ले सकते हैं। टाइम लगेगा, लेकिन कहावत है ना कि ताजमहल बना बीस बाईस साल समय लगाते ताजमहल बनने के पश्चात इसको लोग देखने के लिए भीड़ भी लगती है, दुनिया का एक सातवां अजूबा है। मुगल काल में बहुत सारे बंगले बने होंगे, बहुत सारे मतलब वो इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब बना होगा वो पूरा, लेकिन कितने मुगल, मुगल काल के कुछ गिने चुने, जैसे जिसमें से एक ताजमहल है जिसके बारे में लोग देखने जाते हैं, तो ताजमहल में समय लगा तो समय लगा तो बनकर तैयार होगा तो दुनिया उसको इंपॉर्टेंस देती है, दुनिया देखती है, देश दुनिया देखती है। लेकिन ये बाकी जितने सारे बने उसको कितना दुनिया, बहुत कम, न के बराबर। वैसे ही छोटे मोटे एग्जामिनेशन बिहार पुलिस इस टाइप के, हालांकि एक मतलब अपने हिसाब से भी अपने लेवल पे हैं, मैं उनको बुरा नहीं मान रहा हूँ, लेकिन चूंकि आप एक अधिकारी बनने के रेस में आगे बढ़े हुए हैं, इस रेस में आप शामिल हुए हैं, तो आप जब बनकर निकलेंगे ना तो इस, इतने कितने कितने छोटे छोटे लोग आपके अंडर में काम करेंगे, ठीक है। एक प्रकार से कहा जाता है कि मान लीजिए कोई मतलब ये छोटे मोटे जितना बिहार पुलिस और ये मतलब मान लीजिए S S C G D type का ये जितने सारा है, ये तो मतलब बोला जाता है कि ये एग्जाम पास करने का मतलब कि भगवान से भेंट हो जाना। किसी बच्चे से पूछे जिन्होंने S S C G D और ये पेश किया है कि क्या हाल खबर है, तो बोला पूछो मत भाई, सरकारी नौकरी लग गया है मतलब भगवान से भेंट है। इसको पास करिए, इसको भगवान से भेंट नहीं, आप खुद ही भगवान बन जाएंगे। एक अलग से चैम्बर मिलेगा आपको, डीएम साहब के ऑफिस में कभी जाकर देखिएगा, एकदम मस्त एसी और तमाम चीज़, अलग से चैम्बर मिलेगा आपको। काम करने की इतनी सारी डाइवर्सिटी होगी ना कि आपके एक हस्ताक्षर से, आपके एक हस्ताक्षर से किसी की ज़िंदगी बदल जाएगी। इतना आपके पास पावर रहेगा। गरीब को, वंचित को, असहाय लोगों को आप पे उम्मीद होगी। अपने आप के अंदर खुशी फील करिएगा इन सभी के लिए काम करके। बहुत अलग-अलग फील्ड में आपको काम करने का मौका मिलेगा, देश या राज्य के विकास में अपना कुछ योगदान देने का मौका मिलेगा। रुतबा और ये तमाम चीज़ें तो हैं ही। वो कहते हैं ना बीएमडब्ल्यू गाड़ी और मान लो कि मर्सिडीज वगैरह है, इससे बेहतर है हमारा वो सरकारी गाड़ी जिस पे भारत सरकार और बिहार सरकार लिखा रहेगा। क्योंकि मर्सिडीज और ये जितने सारे ऑडी वगैरह है ना, ये लॉकडाउन लगेगा तो सब जाकर घर में दुबक जाएंगे, किसी को बाहर निकलने की औकात नहीं होगी, कितना भी पैसा हो। लेकिन ये जो आपको चार चक्का वाला गाड़ी जिस पे भारत सरकार लिखा है ना, आराम से मर्जी से निकल सकते हैं और भ्रमण करके आप थोड़ा बहुत आ सकते हैं। इतना पावर है ये चार चक्के की गाड़ी में जिस पे भारत सरकार या फिर बिहार सरकार लिखा हुआ है। ये ऑडी सोडी फेल है, ये कहीं चले जाएंगे मार्केट में ना तो लोगों की मतलब बता रहे हैं हम आपको।
तो इतने बड़े पद की तैयारी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि उतना सेक्रीफाई भी आपको करना पड़ेगा। आप अगर कोशिश करेंगे कि सब काम एक ही साथ हो जाए, सोशल मीडिया को भी इस्तेमाल कर लें और सिविल सर्विस का तैयारी भी कर लें, लोगों से गप्पिंग भी कर लें और लोगों से बातचीत करके अपनी प्रक्रिया को आगे बढ़ा लें, तो थोड़ा सा मुश्किल आपके लिए हो जाएगा। अगर आपने इतने बड़े लक्ष्य के लिए डिसीजन लिया है तो इतने बड़े लक्ष्य के लिए सबसे बड़ा त्याग की भी आपसे उम्मीद की जाती है। मुश्किल से दो से तीन साल आपको पूरा सब कुछ छोड़कर त्याग देना पड़ेगा और पढ़ाई पे अपना फोकस करिए और दो तीन सालों के अंतर्गत सही गाइडलाइन आपको मिल गया तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि आपको सिविल सर्वेंट बनने से नहीं रोक सकती है। मेरा आशा नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप अच्छे गाइडलाइन के साथ <coughs> चीज़ों को समझते हुए अपने आप को आगे बढ़ाते हैं तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है। शुरुआत में दिक्कत होगा, आपने चूंकि टेन प्लस टू या ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो शुरुआत में आपको बहुत सारी परेशानियों से गुजरना पड़ेगा। हो सकता है कि इतिहास का एक एक शब्द भी आपको समझने में कर्क रेखा मकर रेखा क्या होता है नहीं आए, नहीं आए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हथियार नहीं डालना है कि अच्छा ये हमको नहीं आ रहा है तो फिर छोड़ते हैं, दूसरा तैयारी करते हैं। क्या पता है कि जो दूसरा करेंगे वो भी समझ में आ जाए। और ऐसा कोई रॉकेट टेक्नोलॉजी नहीं ना है भाई, इतिहास समझना है, भूगोल समझना नहीं समझना है तो यूट्यूब से हेल्प लीजिए, कोचिंग संस्थान ज्वाइन करिए, समझने का प्रयास करिए जहां से आप बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। लेकिन आपने डिसाइड कर लिया है कि एग्जाम आप दे रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से आप एग्जामिनेशन की तैयारी करें। समय लगेगा, लेकिन जब आप बनकर निकलेंगे ना, एक ज़बरदस्त पर्सनालिटी बनकर निकलेंगे और एक अधिकारी उस लेवल पे बनेंगे कि आपको लगेगा कि हाँ मतलब एक अच्छे लेवल पे आप पहुँचे हैं और वहाँ से आप काफ़ी डाइवर्सिटी है और फिर पब्लिक का सेवा करिए आराम से अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते हुए। ठीक है, तो इस पूरे लेक्चर के माध्यम से ये सारी चीज़ें, और देखो भाई लोगों के बातों में नहीं जाना है, अपने पढ़ाई पे ही फोकस रहना है। ठीक है, लोग क्या कह रहे हैं, लोगों का काम है गप्पेबाजी करना कि ये टीचर ऐसा है, वो कोचिंग संस्थान ऐसा है और ये फला है फला है, वो लाइब्रेरी में पढ़ता है, वो करता है, वो इनसे बात करता है। इन सारी चीज़ों में आपको नहीं पढ़ना है। आपको दो काम करना है। सबसे पहले एक BPSC अगर देना है तो BPSC का प्रीलिम्स का पीछे 20 साल का एक क्वेश्चन बैंक उठा कर लाना है, मेंस का प्रीवियस ईयर का 10-20 साल का एक क्वेश्चन बैंक उठा कर लेना है, अनसॉल्व या सॉल्व जो भी आपको मिल जाए, एनसीईआरटी बुक की व्यवस्था कर लेना है और पाँच छः सात कॉपी खरीद लेना अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए। फिर अपनी प्रक्रिया को आगे बढ़ाते जाना है। जब भी पढ़ें प्रीवियस ईयर का, जब डीमोटिवेट होने लगे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन निकाल कर देख लिया, अच्छा ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है हम तो बना ही लेते हैं, तो इतना परेशान होने की क्या आवश्यकता है। मेंस का ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, हमारे अंडरस्टैंडिंग, हमारे समझ या हमारे द्वारा बताए गए बातों को फॉलो करके एक क्वेश्चन आपने बना लिया, मेंस का क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिया, फिर कोई दिक्कत नहीं है भाई, आप आराम से मस्ती से पढ़ाई करते रहिए, मेंस का तैयारी आपका प्री का तैयारी होते रहेगा। तो प्रीवियस ईयर का दो क्वेश्चन आपके स्टडी टेबल पे एकदम सामने होना चाहिए कि समय समय पर दो चार पाँच दिन के बाद इसको पलट पलट कर पलट पलट कर आप क्या करते हैं देखते रहें।
ठीक है, तो इस प्रकार से अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाना है। आगे के लेक्चर में हम पेपर वन, फिर नेक्स्ट लेक्चर में पेपर टू और नेक्स्ट लेक्चर में ऑप्शनल के बारे में कुछ प्रीवियस के क्वेश्चंस को लेकर हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से पेपर वन टू में क्या क्या उसका सिलेबस है और किस तरह से चीज़ों को आगे करनी है। ठीक है, तो I hope sure कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी और यहाँ से अपनी रणनीति बनाने में थोड़ा सा आपको हेल्पफुल होगा, या फिर चाहें तो LAKSHYA CIVIL SERVICES के माध्यम से अपने इस एम को अचीव कर सकते हैं। सारी चीज़ें फैसिलिटी वगैरह आपको यहाँ पे प्राप्त होती हैं और आप यहाँ से क्लासेस ज्वाइन कर के भी अपनी प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक फीचर टेन प्लस टू के बाद से आप तैयारी करना चाहते हैं और उसके बाद से क्या प्रक्रिया होगी उसके थ्रू मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी है। अब यहाँ से आपको खुद डिसाइड करना है कि आगे किस प्रकार से अपनी तैयारी करना है, किसका सहयोग कर लेना है, किसको किस क्या क्या नोट्स वगैरह सब कुछ थोड़ा बहुत हमने बता दिया। कुछ और डेप्थ में आपको जानकारी चाहिए मैसेज या कॉल करके माध्यम से हमको पूछ सकते हैं। कॉल सामान्यतः बारह एक बजे के बाद ही करिएगा क्योंकि क्लासेस रहती हैं बारह एक बजे तक, तो दिक्कत हो जाएगा, मैं आपको रिप्लाई नहीं दे पाऊंगा। कोई बात नहीं, आप कॉल कर दीजिए, अगर मेरे पास कॉल पहुंच गया तो फिर जैसे मैं फ्री होऊंगा फिर आपको कॉल बैक करके आपके जितनी सारी क्यूरीज होंगी उसके बारे में मैं बता दूंगा। ठीक है, तो ये सारी बातें हैं, ज़्यादा डीमोटिवेट नहीं होना है, दिल और दिमाग को शांत रखना है, इधर उधर के भटकाव में नहीं रखना है, क्योंकि जब तक आपका मन शांत नहीं रहेगा ना, जब तक आप खुद ही अपने आप को शांत स्थिर नहीं महसूस करेंगे और हमेशा दूसरी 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 कचरा बातों को, सोशल मीडिया पे ये चल रहा है, बीजेपी ये कर रही है, कांग्रेस वो कर रही है, ये फला पड़ोसी ये वो कर रहा है, वो कर रहा है, जब इस सब में रहेंगे तो फिर आप कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे अपने पेपर के ऊपर। आप अपने दोस्तों के साथ बातचीत भी करना है तो इस चीज़ पे बातचीत करना, अच्छा श्रीलंका में क्राइसिस आया है तो क्यों आया है, वहाँ पे ऐसा क्या कंडीशन बना कि श्रीलंका में क्राइसिस आया, ये बातचीत करिए। यूपी गवर्नमेंट में बात ही करना है तो आप जनसंख्या नियंत्रण पे बातचीत करिए कि अच्छा यूपी गवर्नमेंट एफर्ट लगा रही है जनसंख्या नियंत्रण का, इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, जनसंख्या बढ़ना और उसका क्या साइड इफेक्ट, इन इस पे बात करिए, आप इस पे चर्चा करिए, ये मुद्दे की बात होती है। ये नहीं जी कि, अ, यहाँ पे ये हो रहा है, वहाँ पे बीजेपी वो कर रही है, कांग्रेस ये कर रही है। महंगाई पे भी बात करना है तो ये लॉजिकल बात करिए कि महंगाई अभी कितना है, इन्फ्लेशन कितना है, मुद्रास्फीति कितना है, इकोनॉमिक्स के कुछ सेगमेंट को आप रिलेट करके बात करिए। उस लेवल का दोस्त भी आपके पास होना चाहिए कि चीज़ों को भी आपके साथ दोनों कंपेयर करके आप आगे बढ़ाएं। फेंक टाइप के दोस्त नहीं होना चाहिए कि जो आपके मुंह पे शाबाशी देते हो और पीठ पीछे जाकर आपकी बुराई करते हो और बोलते हो कि जाकर कमेंटबाजी करते हो कि वो ऐसा है, वो ऐसा है। ईमानदार कुछ दोस्तों को आप चयन कर लीजिए और फिर मिलजुल कर अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाएं। जरूरी है ईमानदार दोस्तों को साथ में होना, कुछ आप करेंगे कुछ वो करेंगे, दोनों मिलजुल कर आप एक दूसरे को आगे बढ़ाएंगे। और कृपया करके फेंक दोस्तों के साथ चार पांच ग्रुप बनाकर वो, वो वाला काम आप मत करिएगा और आपका पढ़ाई से उसे डिस्ट्रैक्शन ही होगा और आपको हेल्प कम और बर्बाद ज़्यादा करेगा। तो वैसे दोस्त सुन चुनिए जो एग्जामिनेशंस के प्रति वो भी सीरियस हो और चीज़ों को भी करना चाहता हो, ठीक है। तो इन सभी बातों के साथ अभी की क्लास को हम समाप्त करना चाहेंगे। जो भी क्वेरीज होगा उसको हम आगे बातचीत में निपटा लेंगे। आप अच्छा से अपना प्रिपरेशन स्टार्ट करिए। जो भी सहयोग होगा LAKSHYA CIVIL SERVICES के माध्यम से आपको प्रोवाइड किया जाएगा और सारी चीज़ों को आप जो चाहें यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.